आपको अगर पता हो तो कल हमने एक वीडियो बनाई थी आपको मैं बता दूँ कौन सा वीडियो मैं आपको दिखा देता हूँ एक वीडियो कल मैंने बनाई थी ये वाली वीडियो अगर हम इस वीडियो की बात करेंए कल ही मैंने इस वीडियो को बनाई थी और मैंने इसमें कहा था कि आप लोग जो है अपना राय दे नीचे दे कि किनका फॉर्म 55% से कंप पर reject हुआ और किसको नहीं हुआ है तो आप देखेंगे 227 लोगों ने जब सक मैं वीडियो बना रहा हूं 227 लोगों ने comment कर दिया है इस पर अब इसके जो comment है हम लोग उनकी comment को पढ़ेंगे किन किन लोगों के reject हुए और किन किन लोगों के reject नहीं हुए तो हम लोग इस पर बात करते हैं ठीक है चलिए तो हम लोग इसको देख लिते हैं किन के reject हुए अब देखेंगे सबसे पहला नाम यहाँ पर एक बच्ची ने comment किया है आप लोग अगर उस वीडियो को नहीं देख तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ, यहां पर लिखा गया है, एक रिंकु खरवार जी है, इन्हों ने लिखा तक कमेंट में, कि सर मेरा suspect minimum 55% दिखा रहा है, SC से आता हूँ, यानि इन्हों ने बता दिया कि मैं SC से आता हूँ, और मेरा 55% से जो है कमा रहा है, आगे देखते है अगला जो कमेंट है, यह कमेंट है करुनेश कुमार जी का, इन्हों लिखा है कि मैं बियर फर्स्ट इयर का student हूँ, कटेगरी SC है, BA में मेरे 51% है, लेकिन current status जो है suspect दिखा रहा है, यानि यह भी जो है, जो करुनेश जी है, यह भी SC से आते हैं, और इनका भी suspect minimum 55% दिखा र है, कि सर जी मेरी बेहन बीर प्रथा मर्स में पढ़ रही है, और कटेगरी उनकी भी SC है, और 55% इनका नहीं है, 48% है, फॉर्म आर्लाइन करा के जमा करा दी है, लेकिन कालेज वालों ने फारवर्ड नहीं किया है, कह रहे हैं कि 55% नहीं है, तो फारवर्ड नहीं होगा, scholarship न आगे देखते हैं, अभी मैं सारी चीजों के बात करता हूँ, अभी आगे देते हैं, उसके बाद अमित कुमार सिंग है, इन्होंने कहा है, suspect minimum 55% marks in graduation, previous year course reject नहीं हुआ है, अभी, जन्रल बियर प्रथम समेस्टर, यानि कि ये जन्रल है और इनका 55% marks है, लेकिन इनका reject नहीं हुआ है, यानि कि आप ये देख सकते हो, कि अभी दक जिनके form reject हुए हैं, वो 99% लोग, 99% जो लोग बता रहे हैं, वो SC कटेगरी के हैं, तो क्या SC कटेगरी वालों के reject हो रहे हैं, OBC जन्रल के नहीं हो रहे हैं, हम आगे देखते हैं, और भी comment हम देखते हैं, चलिए, उसक मेरा verified हो गया, मगर मेरे साथ का एक लोगों का 54% पर लिख रहा है, previous class less than 55% scrutiny में, तो मेरा scholarship आएगा या नहीं, तो मैंने इन से पूछा, कि आपकी category क्या है, और उनकी क्या है, यानि जिसका 54% पर reject हुआ है, इनकी category क्या है, और आपका verify हो गया, तो आपकी category क्या है, तो इनो कि मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगा, क्योंकि इसके लिए कोई जो है प्रमाण नहीं है, कि SC का ही form reject हो रहा है, OBC और जनरल का reject नहीं हो रहा है, लेकिन कहने के बात यह कि चौकानी वाली बात तो यह है, कि बच्चों की जो SC वाले बच्चे हैं, यानि कि कमेंट कल SC वालो फिर यहाँ पर आ गया है, सुसांत कुमार मौर्या जी ने लिखा है, कि बेड़ फस्ट इयर 53% OBC से हूँ बेरिफाई हो गया, अब यहाँ पर भी देख लीजिए, इनका 55 से कम है और यह OBC है और इनका बेरिफाई हो गया है, बट सर मेरा अभी तक 5000 रुपे वापस नहीं ह आया है, कल या परसों में या फिर आज ही मैं कॉल करूँगा, फिर से बात करूँगा वहाँ पर देखते हो क्या प्रतिक्रिया देते हैं, ठीक है तो इसके लिए बेट ना करिए, फिर इन्होंने एक बच्चे हैं जिनका नाम है, हाँ, रंजन तेज दस कुमार जो भी इनक इन्होंने ये लिखा है, अला कि आप देख रहें, बहुत साई लोग कहते हैं कि सर आप रिप्लाई नहीं करते हो, ये देख लिजिए मैंने इस्टाग्राम पर रिप्लाई भी किया है, अब इतने ज्यादा मैसेज आते हैं तो कहा तर रिप्लाई करूँ, आप लोग भी अब यहाँ पर एक बता है, कि सर आज स्टेटस चक किये तो परसेंटेज लेस दन 75% के साथ, अब सस्पेक्ट मिनिममम 55% इन ग्रेजिएशन प्रीवियस येर कोर्स भी दिखा रहा है, अब देखिए इनकी भी हम कटेगरी देखते हैं, देखो इनकी जो कटेगरी है वो भी की SC कटेगरी है, इनोंने नीचे लिख दिया है, तो कहीं न कहीं जो SC कटेगरी है, इनकी फार्म 55% के नीचे वालों के रिजक्ट हो रहे हैं, देखिए जनरल और OBC की जो है फार्म अभी भी रिजक्ट नहीं हो रहा है, ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं, अब एक आज SC, OBC और जनरल में सिर्वोर सिर्व सिर्व से की फार्म रिजक्ट हो रहे हैं, बाकि किसी के भी फार्म रिजक्ट नहीं हो रहे हैं, चलिए आगे देखते हैं, तो इसके बारे में मैं आपको बता दूँ कि कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग परेशान न होईए, अब जो है से कंपर जो है reject हो रहे हैं तो लेकिन कहने का मतलब यही बन रहा है कि तो फिर OBC जनरल क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं OBC जनरल में जिनका verify हो गया है और उनका reject नहीं हुआ अब आगे का देखते हैं आगे क्या हो रहा है ठीक है चले कोई दिक्कत नहीं है बाकी अगर आप जनरल OBC ST अगर आप किसी से बिलॉंग करते हो तो आप नीचे लिखिए कमेंट करिए कि क्या सर मेरा अभी नहीं हुआ या आपका हुआ तो आप कमेंट करिए ताक कि अच्छी नहीं हुआ उनको जो है परिसान होने की कोई वी जरूरत नहीं है उनका जो है वेडिभाई हो जाएगा एक से दो दिन में पांच मार्ज तक वेट करिए कम से कम, अभी जो है मात्र, यहां पर मैं एक दिखाता हूँ आपको, कि 27 फरोरी तक 22,000 निजी संस्थानों में से महल 1428 की रिपोर्ट अभी जो है भेजी गई है, अभी 800 कॉलिजों की रिपोर्ट ही अभी नहीं भेजी गई ह तो आप लोग घबड़ाईए नहीं, अभी सब बेरिफाई हुआ है उनका वेरिफाई हो जाएगा, लेकिन रिजेक्ट वाला में बता दूँ तो अभी तक जो मुझे पता लगा है कि SC की ही जो है, नहीं रिजेक्ट हो रहा है 55%, बाकी सभी लोग का रिजेक्ट हो रहा है, स इन लोग का अभी भी रिजेक्ट नहीं हो रहा है, तो मिलते हैं अनली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिल, जय भारत!